नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jeet technicaleducation में। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप सेवायोजन विभाग उत्तर प्रदेश में अपना रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद में आपको एक X-10 Report मिलती है, जो कि आपको जो है जहां से आप प्रोफाइल प्रिंट करते हैं उसी के जस्ट बगल में आपको प्रिंट करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि X-10 Report क्या होती है, साथ ही आप इसे कैसे प्रिंट कर पाएंगे। उसके अलावा मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप सेवायोजन विभाग यानी कि रोजगार कार्यालय में अपना रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो आप कैसे जान पाएंगे कि आपके जो रजिस्ट्रेशन यानी पंजीकरण की वैधता है वो कितने दिन के लिए है, यानी कि आपकी जो है पंजीकरण कब तक जो है वैध है। तो ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही मेरे चैनल पर नए आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना, ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आपको मिल सके सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। X-10 Report को प्रिंट करने के लिए आपको sewayojan dot U P dot N I C dot in की इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। लिंक आपको हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा, आप वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद में सबसे पहले आपको यूज़र आईडी अपनी यहाँ पे डालना होगा, उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड डालना होगा। उसके नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया हुआ है सेम इस कैप्चा कोड को यहाँ पे फिल करना होगा। ये सारी डिटेल फिल करने के बाद में यहाँ पे आपको ये सबमिट का बटन है, तो सिंपली आपको सबमिट पे क्लिक करना होगा। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने सारी डिटेल पहले से फिल कर रखा है, तो इसलिए मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ। सबमिट पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको अपनी X-10 Report प्रिंट करने के लिए आपको जाना होगा घोषणा में, जहाँ से कि आपको अपनी प्रोफाइल प्रिंट करना होता है। तो यहाँ पे आपको घोषणा में जाना है, या फिर आपका अगर इंग्लिश में है तो वहाँ पे जो है आपका डिक्लेरेशन लिखा रहेगा, तो आपको डिक्लेरेशन पे क्लिक करना होगा। तो जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, मेरे सामने कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो आपको इसे स्क्रॉल करना है और नीचे की तरफ जाना है। जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जहाँ से कि आप अपनी प्रोफाइल प्रिंट करते हैं उसके जस्ट बगल में दिया है X-10 Report प्रिंट करने। तो सिंपली आपको प्रिंट करने के लिए इसके ऊपर क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आप देख पाएंगे कि जो आपकी X-10 Report होगी वो खुल के आपके सामने आ जाएगी। अब प्रिंट करने के लिए आपको दो जगह ऑप्शन मिलता है, ऊपर भी है यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन, आप यहाँ से भी प्रिंट कर सकते हैं, या फिर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर भी है प्रिंट का ऑप्शन, यहाँ से भी प्रिंट कर सकते हैं। अब हम आपको बताने वाले हैं कि X-10 Report होता क्या है। जैसा कि आप देख रहे हैं जो आपकी X-10 Report है कुछ इस प्रकार से आपके सामने खुल के आ जाएगी। सबसे ऊपर लिखा है उत्तर प्रदेश सरकार, उसके नीचे लिखा है जिला सेवायोजन कार्यालय और आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम दिया रहेगा। उसके नीचे लिखा है अभिज्ञान पत्र, यानी कि एक तरफ से आइडेंटिटी कार्ड जैसा ही है। उसके नीचे लिखा है कि यह नियोजक से साक्षात्कार करने के लिए कोई परिचय पत्र नहीं है, तो इन्होंने जो है इस चीज़ को मेंशन कर दिया है पहले ही। उसके बाद नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपका नाम दिया रहेगा, जन्मतिथि दी है। उसके बाद पंजीयन तिथि कि आपने जो है सेवायोजन कार्यालय में अपना पंजीकरण कब किया, आपकी पंजीयन संख्या उसके नीचे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। शैक्षिक योग्यता जो भी आप डाल रखे हैं आगे आपकी मेंशन कर दी गई है। उसके बाद आरक्षण वर्ग आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं ये चीज़ भी यहाँ पे मेंशन की गई है। उसके नीचे लिखा है कि अभ्यर्थी की पंजीयन संबंधी सूचनाओं की जानकारी हेतु नीचे दिए गए यू आर एल का प्रयोग करें, जहां पे लिखा है sewayojan dot U P dot N I C dot in. उसके नीचे लिखा है नवीनीकरण का विवरण। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपकी मैंने आपको यानी कि थंबनेल बताया है कि जो आपके रजिस्ट्रेशन की वैधता है वो कब तक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ से जो है आप अपनी रजिस्ट्रेशन की वैधता भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं नवीनीकरण का विवरण यहाँ पे दिया गया है दिनांक अट्ठाईस सात दो हज़ार तेईस से लेकर तीस नौ दो हज़ार तेईस तक, यानी कि इतने के बीच में आपकी वैधता जो है वो समाप्त हो जाएगी। उसके आगे लिखा गया है कि इसके मध्य में आपके लॉगिन पर नवीनीकरण का लिंक प्राप्त होगा, जिससे आप अपने पंजीयन का नवीनीकरण करा सकते हैं। उक्त तिथि के उपरांत आपका जो है पंजीयन समाप्त हो जाएगा। तो यहाँ पे जो आपकी वैलिडिटी है इतने से लेके इतने डेट के बीच में जो है ख़त्म हो जाएगी। अगर इसके बीच में आप जो है अपने यानी कि आईडी को जो है आपने जो भी पंजीकरण कर रखा है अगर उसका नवीनीकरण नहीं करते हैं तो उसकी जो है पंजीकरण जो है पंजीयन जो है समाप्त कर दिया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं चीज़ें आगे मेंशन कर रखी हैं। तो यही है आपकी X-10 Report, यानी कि ये एक तरफ से आपका समझ लो आइडेंटिटी कार्ड जैसा ही है। तो इसमें आपकी जो भी चीज़ें हैं मेंशन कर दी।